Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो कि है recusal of judges. ये करंट अफेयर से रिलेटेड टॉपिक है, ये न्यूज़ में बहुत बार आ चुका है और एज ए UPSC एस्पिरेंट हमें पता होना चाहिए, as a civil service aspirant हमें पता होना चाहिए कि recusal of judges मीनिंग क्या है। Recusal is the removal of oneself as a judge or a policy maker in a particular matter, especially because of conflict of interest. देखो इस लाइन को बहुत अच्छे से पढ़ो, बहुत ही खूबसूरत लाइन है। Recusal is a removal, is a removal of oneself, मतलब मैं अपने आप को रिमूव कर रहा हूँ। रिमूवल ऑफ वन सेल्फ मतलब मैं अपने आप को रिमूव कर रहा हूँ एज अ जज और a policy maker in a particular matter, specially because of conflict of interest. मतलब मैं जज हूँ, ऐसा मान लेते हैं एक इमेजिनरी सिचुएशन कि मैं जज हूँ और मैं किसी केस की हियरिंग में अपने आप को खुद से मैं किसी केस की हियरिंग में नहीं जा रहा हूं या मैं रेक्यूज कर रहा हूं। रेक्यूज इन द सेंस कि मैं उस हियरिंग में नहीं बैठ सकता हूं, आप मेरी जगह किसी दूसरे जजेस किसी दूसरे जज को बोलिए कि वो बैठे, मैं इस केस की हियरिंग्स नहीं सुन सकता हूं because of conflict of interest, because of conflict of interest. Conflict of interest मतलब कैसे कि मान लो किसी कंपनी का केस आया, मान लो मैं जज हूं और मेरे रिलायंस में कुछ शेयर है, ठीक है, रिलायंस में मेरे कुछ शेयर है और रिलायंस कंपनी का ही मेरे पास में रिलायंस कंपनी का कोई केस आया सुप्रीम कोर्ट में। अब जब मैं उसकी हियरिंग के लिए बैठा हूँ, जब मैं केस सुन रहा हूँ, तो मुझे पता है कि मेरे रिलायंस में रुपए लगे हैं, तो मैं हमेशा जजमेंट रिलायंस के फेवर में दूँ, रिलायंस के फेवर में दूंगा, क्योंकि वहाँ मेरा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। वहाँ क्या है, वहाँ मेरा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। सो, इसे बोलते हैं recusal of the recusal of judges. जब मैं मना कर दूंगा कि नहीं भैया मैं इस केस की हियरिंग में नहीं बैठ सकता क्योंकि रीज़न बताना कंपलसरी नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये ये रीज़न है, ठीक, तो उसे हम बोलते हैं recusal of judges. क्लियर हुआ? अब आपको ये तो समझ में आ गया recusal of judges क्या है। Recusal usually takes place when a judge has conflict of interest or has prior association with the parties in the case. या तो conflict of interest है और has prior association with the parties in the case. या तो ये भी हो सकता है कि मेरे फैमिली मेंबर्स में किसी ने कोई क्रिमिनल एक्टिविटी करी हो और मैं जज हूँ, अब संजोग से उसका केस मेरे पास में ही आ गया, ठीक है, उसका केस चीफ जस्टिस ने मुझे ही अलोकेट कर दिया कि आप इनके केस की हियरिंग देखिए। तो अब मैं जानता हूँ मेरे परिवार वालों को, तो यूजली मैं चाहूँगा क्या क्या उन्हें कि उन्हें सज़ा मिले, मैं नहीं चाहूँगा ना कि उन्हें सज़ा मिले, तो कहीं ना कहीं मेरा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ रहा है, या फिर मैं उस पार्टी को जान रहा हूँ पहले से, मुझे उस केस के बारे में पहले से बहुत कुछ पता है, तो मैं अपने आप को रेक्यूज़ कर सकता हूँ कि नहीं मैं इस केस की हियरिंग में नहीं बैठूंगा क्योंकि मेरा वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। क्लियर? अब आपको ये इमेज क्लियर हो गई है that what is recusal of judges.
Now recusal of judges, no written rules, कोई रिटन रूल नहीं है। ये जजेस अपने मन से, अपने कंसाइंस से, conscience of the जज and it is based on the discretion of the जज। ये जज की एक डिस्क्रिशनरी पावर है और जज अपने कंसाइंस से, जो उनकी अंतरात्मा बोलती है। हो सकता है कि मैं जज हूँ, मेरे रिलायंस में शेयर भी हो, लेकिन मैं एकदम नहीं, शेयर है तो क्या हुआ, मैं अपनी मैं लॉयल हूँ, ठीक है, मैं अपनी ड्यूटी के टुवर्ड्स लॉयल हूँ। या फिर हो सकता है कल को मेरे भाई का केस आ जाए, मैं जज हूँ तो मैं, मैं बोल दूं कि नहीं क्या हुआ, मेरे भाई का केस है तो मैं लॉयल हूँ। लेकिन ऐसा होता नहीं है ना। अगर मेरे भाई का कोई केस आएगा मान लीजिए, तो ऐसा मैं लॉयल रहूँ क्या? क्या मैं कहीं ना कहीं अपनी ड्यूटी के टुवर्ड्स मैं बायसनेस करूँगा, कहीं ना कहीं मैं अपनी ड्यूटी, तो ड्यूटी के टुवर्ड्स बायसनेस करूँगा, जो कि मेरी ड्यूटी के लिए ठीक नहीं होगा। या मेरी किसी कंपनी में शेयर होंगे तो मैं जानबूझ के उस कंपनी को फ़ायदा पहुंचाऊंगा। तो recusal of judges का आपको इतना ध्यान रखना है कि ये रिटर्न रूल नहीं है, ये जजेस की जो इच्छा है, मन की जो इच्छा है, डिस्क्रिशनरी पावर है, डिस्क्रिशनरी है और कंसाइंस पे बेस्ड है, ठीक। मुझे कोई दबाव नहीं डाल सकता। फॉर एग्जाम्पल वही कि मेरे फैमिली मेम्बर का केस आया तो मेरे ऊपर कोई दबाव नहीं डाल सकता कि सिद्धार्थ तुम उस केस की हियरिंग में मत सुनो, जब तक कि मैं खुद, जब तक कि मैं खुद उस केस से रिक्यूज नहीं हो जाता, जब तक कि मैं खुद उस केस से हट नहीं जाता। क्लियर है? Because there are no written rules, it is based on discretion of जज and it is based on conscience of जज। क्लियर? नाउ एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल्स बहुत सारे हैं recusal of judges के, पहले के भी बहुत एग्जाम्पल है और आगे भी बहुत एग्जाम्पल आएंगे, लेकिन हमें कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग चाहिए। एग्जाम्पल्स तो चेंज होते रहते हैं, हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, रीसेंट एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। Land Acquisition Act of 1894 is replaced by the Land Acquisition Rehabilitation and Resettlement Act of 2013। ठीक है, पहले जो लैंड एक्वायर होती थी, लैंड एक्विजिशन होती थी, वो 1894 के एक्ट से होती थी, लेकिन इस एक्ट को रिप्लेस कर दिया। कौन से एक्ट ने रिप्लेस किया है? Land Acquisition Rehabilitation and Resettlement Act of 2013, L A double R Act. ठीक, अब आप ये मत सोचने लगना कि सर हम लैंड एक्विजिशन कहाँ से पढ़ने लग गए, ये हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, इस केस के थ्रू हम समझेंगे recusal of judges और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को हम इस केस के थ्रू और अच्छे से समझेंगे। तो इतना हमें समझ में आ गया कि पहले लैंड एक्वायर इस लॉ से की जा रही थी, लेकिन अब लैंड एक्वायर 2013 के लॉ से की जाएगी। 2013 का, 13 का लॉ बहुत अच्छा था, उसमें लैंड एक्विजिशन बेसिकली होती है पब्लिक यूज़ के लिए। इतना तो आप सभी को पता है कि ट्रेन बनानी है, ट्रेन की पटरी निकालनी है ना, ट्रेन बनानी इन द सेंस ट्रेन का ट्रैक बनाना है, रोड बनाना है, कुछ भी पब्लिक डेवलपमेंट के लिए, लोगों की भलाई के लिए सरकार को लैंड एक्वायर करनी है, तो लैंड एक्विजिशन करी उन्होंने। फिर social and environment impact assessment, अब जब लैंड एक्वायर करी है तो पहले उसका सोशल और इन्वायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट होगा, कितने लोग प्रभावित होंगे, वहाँ पे कुछ इन्वायरमेंट पे कोई इफेक्ट पड़ेगा क्या, वहाँ पे अगर कोई गवर्नमेंट कोई फैक्ट्री बनाती है कुछ करती है तो कुछ इन्वायरमेंट पे फर्क पड़ रहा है, तो सोशल और इन्वायरमेंट असेसमेंट किया जाएगा and then rehabilitation and resettlement होगा कि जो वहाँ पे लोग रह रहे हैं वहाँ पे हम किसी से लैंड एक्वायर कर रहे हैं तो ऑब्वियसली वो लैंड किसी ना किसी की तो होगी ना, ऐसा तो नहीं कि वो लैंड किसी की नहीं होगी। लैंड एक्वायर, एक्वायर, एक्विजिशन मतलब क्या, एक्वायर मतलब क्या है कि वो लैंड पहले से किसी की थी और अब गवर्नमेंट ने उसको ले ली है किसी कारणवश, कुछ उनको डेवलपमेंट एक्टिविटी करनी है, तो जो वहाँ पे लोग रह रहे थे उनके लिए रिहेबिलिटेशन एंड रीसेटलमेंट के प्रोविजंस रखे गए। कौन से एक्ट में रखे गए? ये रखे गए 2013 वाले एक्ट में, LARR एक्ट में। ये सारे प्रोविजंस का बहुत ध्यान रखा गया कि ये असेसमेंट हो, रिहेबिलिटेशन और रीसेटलमेंट के प्रोविजंस हो, ये 2013 के एक्ट में ये सारी चीज़ें रखी गई। अब ये एक्ट बहुत बढ़िया था, सारे काम बहुत सही चल रहे थे, लेकिन इसमें कंट्रोवर्शियल प्रोविजन आ गया। One of the controversial provision of this act is section 24 of LARR act. ये जो सेक्शन 24 है ये इसका एक कंट्रोवर्शियल प्रोविजन बन गया था। अब ये कंट्रोवर्शियल प्रोविजन क्यों बना था हम उसे देखते हैं। Land owner whose land has been taken prior to 2009, even if the state has put the land acquired to some use, it failures to pay the compensation would render the entire proceeding nugatory. अब आप बोलेंगे सर आपने क्या बोल दिया, इसमें ये था बेसिकली यहाँ पे ये कहा गया है कि अगर सरकार ने किसी की 2009 से पहले भी ज़मीन ली है और उनको रुपए नहीं दिए हैं तो वो ज़मीन वापस उन लोगों के पास में रिटर्न कर दी जाएगी, चाहे फिर उस ज़मीन पे सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों नहीं बना दिया हो। फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ने मुझसे ज़मीन ली, गवर्नमेंट ने मेरी ज़मीन ली 2009 से पहले और मुझे सरकार ने कंपनसेशन नहीं दिया, मेरे पास कंपनसेशन नहीं पहुंचा है अभी तक, और सरकार ने मेरी उस ज़मीन पे कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर बना दिया, कोई सरकारी स्कूल बना दी, तो भी, तो भी वो ज़मीन मुझे रिटर्न करी जाएगी क्योंकि कंपनसेशन नहीं दिया गया है। क्लियर है? इतना आपको समझ में आ गया। ये इस एक्ट का एक कंट्रोवर्शियल प्रोविजन था। Even if the state has put the land acquired to some use, it failure to pay the compensation will will render the entire proceeding nugatory. वो पूरी प्रोसीडिंग्स जो जितना भी काम हुआ है उसको वापस अब आप जीरो से स्टार्ट करिए, ठीक है, और चाहे उस लैंड का आपने कितना भी यूज कर लिया हो। क्लियर, इतना समझ में आया? तो ये इसका एक कंट्रोवर्शियल प्रोविजन था। अब जब ये एक्ट बन गया, कोई भी लॉ बनता है तो कोई भी लॉ बनता है तो केसेस भी तो आते हैं, है ना। ये एक नॉर्मल सी बात है, पार्लियामेंट कोई भी लॉ बनाती है। अगर मान लीजिए कोई छोटा मोटा लॉ भी बना, कोई रोड सेफ्टी से रिलेटेड लॉ बना तो उसके केस जुडिशरी में आ जाएंगे, कोई पॉलिसी बनी तो उसके केस जुडिशरी में आ जाएंगे, ट्रिपल तलाक लॉ बना तो जुडिशरी में आ जाएगा, जम्मू कश्मीर से आर्टिकल थ्री थर्टी, थ्री सेवेंटी हटाया तो जुडिशरी में आ जाएगा, सी ए ए आया तो जुडिशरी में आ जाएगा। मतलब लॉ एक चीज़ और समझ ही लो ना, अभी लगे हाथ, लॉ और जुडिशरी इन दोनों का साथ साथ में लॉ और केस, केस लेते हैं हमें, लॉ और केसेस ये साथ साथ में चलते हैं, लॉ और केसेस साथ साथ में चलते हैं। जैसे जैसे पार्लियामेंट लॉ बनाती है, जैसे जैसे पार्लियामेंट लॉ पास करती है, वैसे वैसे जुडिशरी के पास में केसेस आते रहते हैं, क्योंकि नए लॉ आएंगे तो नए केसेस आएंगे। क्लियर है ये चीज़? तो वैसे ही जब ये लॉ बना तो इससे रिलेटेड भी कुछ ना कुछ केस आए होंगे। ये तो एक वो अंडरस्टैंडिंग वाली चीज़ें थी, इस चीज़ पे हम आगे डिटेल में बात करेंगे, जो मैंने आपको समझाया है उसे हम जब ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज पढ़ेंगे तब समझेंगे, लेकिन बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग चीज़ थी ना। इसमें अब हम वापस हमारे उस केस पे आते हैं। इसमें क्या कहा गया है, अब जब लॉ बना है तो उसका केस आया होगा। थ्री जजेस बेंच ऑफ सुप्रीम कोर्ट के पास में केस आया। उस केस का नाम था Pune municipal corporation versus Harakchand Mishri Mishrimal Solanki. ठीक है, government government deposited money into its own treasury, the action was sufficient to negotiate the operation of section 24। अब इस केस में बेसिकली ये हुआ था कि पुणे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन वर्सेस इस पर्सन के खिलाफ ये केस जो भी था वो केस आया, तो वहाँ पे ही हुआ था कि सरकार ने लोगों से ज़मीन ले ली थी और उनके कंपनसेशन नहीं दिए थे। कंपनसेशन का सरकार ने क्या किया था, सरकार ने वो रुपए अपनी ट्रेजरी में डाल लिए, जो लोगों को रुपए देने थे वो सरकार ने अपनी ट्रेजरी में डाल लिए। ऐसा क्यों किया उन्होंने? ऐसा उन्होंने इसलिए किया क्योंकि लोगों ने कंपनसेशन लेने को मना कर दिया। लोगों ने कंपनसेशन लेने को मना इसलिए किया था, जैसे सरकार और लोगों के बीच में डील हुई होगी, एग्जाम्पल के तौर पे लेते कि सौ रुपये में सौ रुपये हम आपको देंगे इस लैंड के बदले में, लेकिन उस टाइम मान लो लोग उस टाइम सभी लोग एग्री हो गए थे, लेकिन बाद में जब लैंड एक्वायर हुई तब हो सकता है प्रॉपर्टी वगैरह के रेट बढ़ गए हों, तब लोगों ने बोला कि नहीं हमें इतना कंपनसेशन नहीं चाहिए, हमें आप डेढ़ सौ रुपये दीजिए, हमें आप एक सौ बीस रुपये दीजिए, आप कंपनसेशन बहुत कम दे रहे हैं। तो सरकार ने क्या किया कि अब लैंड तो मिल ही गई है, कंपनसेशन जाए नहीं जाए उसका तो अब देखा जाएगा बाद में समझेंगे। तो सरकार ने लैंड ले ली, उस पर काम करना स्टार्ट कर दिया और बाकी सारी चीज़ें अब देखते रहेंगे कंपनसेशन देना है नहीं देना है, नहीं तो पैसा सरकार ने अपनी ट्रेजरी में डाल लिया। अब चले गया ये केस सुप्रीम कोर्ट में, और अगर आपको वो अपना L A R R act का सेक्शन ट्वेंटी, सेक्शन 24 ध्यान हो तो उसमें ये था कि 2009 से पहले अगर किसी की लैंड एक्वायर की गई हो और उसको कंपनसेशन नहीं दिया गया हो तो उस पूरे प्रोसेस को, पूरा प्रोसेस निगेटरी एकदम स्टार्टिंग से स्टार्ट होगा और वो लैंड वापस दे दी जाएगी उन लोगों को, वो लैंड वापस उन लोगों की हो जाएगी। ठीक है, ये इस पूरे प्रोसेस में हुआ था। फिर इसके तहत बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के पास में केसेस गए और उन लोगों को उनकी ज़मीन मिल गई। अब ऐसे बहुत सारे केसेस थे तो वो केस जाने लग गए, सुप्रीम कोर्ट के पास में जाने लग गए। तो इस एक्ट के तहत सरकार ने सही किया and all courts have started adopting this verdict, और सारे कोर्ट, सारे कोर्ट्स अब इस जजमेंट को फॉलो करने लगे क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की तीन बेंच, तीन जजेस बेंच ने ये जजमेंट दिया है, तो सभी लोग इसी वर्डिक्ट को फॉलो करने लग गए। अब कोई भी उस लॉ से रिलेटेड कोई भी लॉ, कोई भी मतलब केस वगैरह आता था तो इस वर्डिक्ट को ध्यान में रखते हुए सारे अदर जजमेंट्स देने स्टार्ट कर दिए गए।
इतना क्लियर हो आपको? ये वाला फर्स्ट पार्ट था अपने एग्जाम्पल का। अब हम चलते हैं सेकंड एग्जाम्पल पे, सेकंड पार्ट पे, sorry not second example, second example में Indore development authority versus Shailendra and other case, again the three जज बेंच ऑफ सुप्रीम कोर्ट। इसमें अगेन तीन जज बेंच ऑफ सुप्रीम कोर्ट बैठी थी, लेकिन इसमें ये कहा गया कि अगर वो लोग रुपए लेने से मना कर रहे हैं तो भी इसमें सरकार की कोई गलती नहीं है, क्योंकि सरकार तो उनको रुपए देना चाह रही थी और सरकार ने अगर वो रुपए अपनी ट्रेजरी में भी डाल दिए हैं तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि सरकार तो उन्हें रुपए देने जा रही थी, लेकिन लोगों ने डिसेंट कर दिया। तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब सरकार के, सरकार उन लोगों को वो लैंड वापस कर देगी, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी इंफ्रास्ट्रक्चर बन गया है और सरकार तो रुपए देने जा रही है, लेकिन वो लोग ही एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। तो आप ध्यान दें तो पहले के जजमेंट में पुणे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में और इंदौर डेवलपमेंट अथॉरिटी में कितना डिफरेंस है, कितना डिफरेंस है, ठीक। दोनों थ्री जजेस बेंच ने जजमेंट दिया, दोनों सुप्रीम कोर्ट की थ्री जजेस बेंच ने जजमेंट दिया है। इस जजमेंट ने, पुणे वाले जजमेंट ने एक कंप्लीट अपोजिट व्यू दिया और इंदौर डेवलपमेंट अथॉरिटी वाले जजमेंट ने एक कंप्लीट दूसरा व्यू दे दिया है। और जब ये वाला जजमेंट आया था तब सारे जजमेंट इसी आधार पे फॉलो होने लग गए थे, सारे जजमेंट, सारे सुप्रीम कोर्ट्स के ऑर्डर इस जजमेंट के हिसाब से वो लोग आगे काम कर रहे थे। लेकिन जब कुछ साल बाद ये वाला जजमेंट दिया तीन जज बेंचेस ने, तब एकदम ऐसे ऐसे बोलते हैं ना, फेस टू फेस हो गया कि क्या हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ भी तीन जज है, यहाँ भी थ्री जजेस है। अगर मान लो आप, अगर मान लो यहाँ पे, अगर मान लो यहाँ पे फाइव जजेस बेंच भी होती ना तो इशू नहीं होता, क्योंकि ये छोटी बेंच कही जाएगी, ये बड़ी बेंच है। अगर फाइव जजेस बेंच ने अगर इस जजमेंट को बदल देते तो फिर इशू नहीं था, क्योंकि ये था कि फिर चलो ये बड़ी बेंच है तो जो ज़्यादा बड़ी बेंच ने बोला है हम उनके ऑर्डर को मानेंगे। लेकिन यहाँ पे सिचुएशन एकदम टसल वाली थी, क्योंकि यहाँ पे भी थ्री जजेस बेंच और यहाँ पे भी थ्री जजेस बेंच, तो एकदम सिचुएशन टसल वाली थी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पास में केसेस और आते गए, इस जजमेंट के बाद में और केसेस आ गए, तो अब सिचुएशन हो गई एकदम टसल की। सारे जजेस भी सोचने लगे कि करे तो क्या करे, क्योंकि यहाँ पे तीन जज बेंच, यहाँ पे तीन जज बेंच, इनने अलग-अलग डिफरेंट ओपिनियन के जजमेंट दे दिए। इतना समझ में आया? अब इसमें एक चीज़ और समझ लो, वैसे इस केस से रिलेटेड हमें कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन ये एक एग्जाम्पल के लिए है। उस वाले केस में जो पुणे, पुणे वाला जो केस था, जो पुणे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन वाला केस था, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि आपको रुपए अपनी ट्रेजरी में नहीं रखना था, आपको रुपए कोर्ट की ट्रेजरी में रख देना था, कोर्ट की ट्रेजरी में रख देना था, हम बाद में देख लेते। लेकिन यहाँ पे इन लोगों ने क्या बोल दिया इंदौर डेवलपमेंट अथॉरिटी में कि कोई बात नहीं, अपने कोर्ट की ट्रेजरी में रुपए जमा नहीं करें, कोई बात नहीं, सरकार ने अपनी ट्रेजरी में रख लिए, कोई बात नहीं, सरकार तो रुपए देना चाह रही है, वो लोग ही नहीं ले रहे, तो उसमें क्या गलती।
अब आया हमारा मेन टॉपिक। आपने पूरा केस समझ लिया, आपने पूरा एग्जाम्पल समझ लिया, आपने पूरी स्टोरी समझ ली। अब हम आते हैं हमारे इस वाले टॉपिक पे वापस, क्योंकि अब यहाँ से हमें इसे समझना है। जो इंदौर डेवलपमेंट अथॉरिटी वाला जो जजमेंट था उसमें एक जस्टिस थे, जस्टिस अरुण मिश्रा। कौन थे? जस्टिस अरुण मिश्रा थे इंदौर डेवलपमेंट अथॉरिटी वाले उसमें। अब जब ये केस आगे गया, जब ये केस आगे गया, पांच जजेस बेंचेस के पास में गया, तो जस्टिस अरुण मिश्रा इसकी हियरिंग में बैठे थे। जस्टिस अरुण मिश्रा इनकी हियरिंग सुन रहे थे, इस केस की हियरिंग सुन रहे थे। तब लोगों ने बोला कि इन्हें रेक्यूज कर देना चाहिए। इन्हें रेक्यूज इसलिए करना चाहिए क्योंकि इन्होंने ऑलरेडी एक जजमेंट दे चुके हैं, ये ऑलरेडी उस केस में थे और उस केस में थ्री रेस टू थ्री के बीच में अच्छी टसल हुई थी, दोनों के जजमेंट एकदम अलग-अलग थे और जस्टिस अरुण मिश्रा का ऑलरेडी एक ओपिनियन बन चुका है। जस्टिस अरुण मिश्रा का ऑलरेडी एक ओपिनियन ये बन चुका है कि ये जो ज़मीन है ये सरकार की ही है, ये उन लोगों की नहीं है। जस्टिस अरुण मिश्रा का ऑलरेडी ओपिनियन बन चुका है। तो जस्टिस अरुण मिश्रा जब ये पांच जज का जब पांच जजेस यहाँ पे बैठे हैं तब उनमें से एक जस्टिस अरुण मिश्रा थे। तो जस्टिस अरुण मिश्रा उन लोगों के, जस्टिस अरुण मिश्रा सरकार के फेवर में डिसीजन देंगे, इसलिए लोग बोल रहे थे कि जस्टिस अरुण मिश्रा को रेक्यूज कर देना चाहिए। और जस्टिस अरुण मिश्रा बोल रहे थे कि नहीं, मैं नहीं करूंगा। अब यहाँ कोई रूल भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो अब इस केस से हमें ये समझने का है, ये समझना है कि एक तो कोई क्लैरिटी नहीं है, एक तो लैक ऑफ क्लैरिटी है, कुछ समझ में नहीं आता recusal of the judges में क्या है। अब यहाँ पे हम देख रहे थे तो जजेस का सीधे सीधे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट था, वो ऑलरेडी अपनी ओपिनियन बता चुके थे, वो ऑलरेडी अपने लोगों के सामने ओपिनियन दे चुके थे, ऑलरेडी वो उस केस में बैठ चुके हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं किसी केस में बैठा हूँ, मैंने कोई केस की हियरिंग सुनी है, अब मेरे, मेरे वर्डिक्ट से आप सेटिस्फाइड नहीं हैं, मैंने जो भी डिसीजन दिया है आप उससे सेटिस्फाइड नहीं है, तो आप उस वर्डिक्ट को कहाँ पे लेके जाते हैं? आप उस वर्डिक्ट को हायर अथॉरिटी के पास में लेके जाते हैं। फॉर एग्जांपल, आपको आपकी मम्मी कोई चीज़ के लिए मना कर देती है, वो बोल देती है कि नहीं मार्केट में नहीं जाना, आइसक्रीम नहीं खाना है, तो हम वापस मम्मी के पास जाएंगे तो वो ज़्यादा चिढ़ेंगी या वो मना कर देंगी, थोड़ा बहुत मनाते हैं तो मान गई तो ठीक, नहीं तो नहीं है ना, ज़्यादातर चांसेस ये हैं। और मम्मी ने ऐसा बोल दिया कि मैंने मना कर दिया ना, मैंने मना कर दिया मतलब कर दिया, मार्केट में नहीं जाना, आइसक्रीम नहीं लेके आना है, तो हम जाएंगे पापा के पास में। तो हम किसके पास में जाते हैं? पापा के पास में जाते हैं। हम पापा को अपनी बात कहते हैं कि हमें आइसक्रीम लेनी है, ठीक। तो यहाँ पे वो लोगों का ये कहना था कि हम ऑलरेडी इस जज के पास जा चुके हैं, उस जज का ऑलरेडी ओपिनियन है, जस्टिस का ऑलरेडी ओपिनियन है, जस्टिस अरुण मिश्रा का। अब वो यहाँ पे उस केस को सुनेंगे तो वो कहीं ना कहीं बायसनेस करेंगे। क्लियर है? इतना समझ में आया? तो ऐसे केसेस में यूजुअली एक ये कहा जाता है कि जजेस को रेक्यूज कर देना चाहिए क्योंकि वो उस केस में सुन रहे हैं और आपके, आपकी वर्डिक्ट से वो इंसान सेटिस्फाइड नहीं है, इसलिए तो उस केस की रिव्यू पिटीशन फाइल हुई है। तो आप अपने आप को रेक्यूज कर दीजिए ना, दूसरे जजेस को सुन लेने दीजिए। तो जस्टिस अरुण मिश्रा का ये कहना था, जस्टिस अरुण मिश्रा का भी पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर है।
कि जो उन्होंने वर्डिक्ट दी है कोई ऐसा नहीं है कि वो उनकी फाइनल वर्डिक्ट है, ठीक है। हर जज का अपना अपना एक ओपिनियन होता है, एज ए इंडिविजुअल सबके अपने अपने ओपिनियन होते हैं, आपका भी हर चीज़ से रिलेटेड कोई ना कोई ओपिनियन होगा, किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड ओपिनियन होगा, लेकिन ओपिनियन होना सही बात है, ऐसा नहीं है कि जो जज है उनका ओपिनियन नहीं है, जो जजेस भी हैं वो भी कुछ ना कुछ ओपिनियन लेके आते होंगे, ह्यूमन बीइंग है, लेकिन ओपिनियन के साथ साथ में ओपन माइंडेड, ये एक हिंदू के एडिटोरियल से हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, ये हिंदू के एडिटोरियल में भी आया था। अगर वो ओपन माइंडेड है तो हो सकता है आप कन्विंस कर दीजिए। जब यहाँ पे पांच जज, जब पांच जज यहाँ पे सुन रहे हैं, जब यहाँ पे केस चल रहा है, तो आप अपने फैक्ट्स फिगर से इन जस्टिस को, आप इन जस्टिस को क्या कीजिए, कन्विंस कर लीजिए कि नहीं जो आपका ओपिनियन था वो गलत था, ठीक। इतना आपको समझ में आया। अब ये है कि क्या सर recusal ऑफ, फिर हम कैसे देखेंगे कि कौन-कौन से केसेस में जजेस को रेक्यूज़ कर देना चाहिए, कौन-कौन से केसेस में जजेस को रेक्यूज़ नहीं करना चाहिए। ये भी सवाल आता है कि सर हम देखेंगे कैसे कि कौन-कौन से केसेस में नहीं करना चाहिए। तो as noted by Supreme Court in NJAC judgment, NJAC judgment, a judge may be required to step down in one or two scenarios. Supreme Court ने कुछ अपने केसेस में ही बस बताया है, इसकी कोई गाइडलाइन नहीं है, ये कहीं भी रिटर्न फॉर्मेट में नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने बस ऐसे ही कुछ केसेस रहते तो सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट कुछ टिप्पणी नहीं कर देता, तो वैसे ही सुप्रीम कोर्ट ने इसमें टिप्पणी की थी recusal के उसमें। Cases of presumed bias where Judges has pecuniary interest, मतलब मनी से related interest in the outcome of an case, in an outcome of an case. अगर जज को पता है कोई केस ऐसा आया है जिसमें जजेस का कुछ लेन देन हो, कुछ मनी से रिलेटेड इंटरेस्ट हो, तो वहाँ से जजेस को रेक्यूज कर देना चाहिए। कई बार ये भी होता है, ये हुआ है इंडियन जुडिशरी के एग्जाम्पल में कि कभी जजेस के ऊपर करप्शन के भी इल्ज़ाम लगते हैं, लगते हैं करप्शन के इल्ज़ाम सभी पे लग जाते हैं, तो उन पे भी लग गए। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि वो सही थे गलत थे, वो करप्शन के इल्ज़ाम सही प्रूफ हुए गलत प्रूफ हुए, वो ऑल टुगेदर एक डिफरेंट डिबेट है, सिर्फ इल्ज़ाम लगे हैं अभी। और कई बार जजेस उसकी खुद की हियरिंग में वो जज खुद बैठ जाते हैं, जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगा है वो खुद ही अगर उस केस में बैठ जाएंगे तो क्या उनका इंटरेस्ट नहीं होगा? कौन इंसान नहीं चाहेगा आज मेरे ऊपर करप्शन का इल्ज़ाम लगा है और मैं खुद मेरे केस का जज हूँ, I am the only the जज इन my case, तो मैं तो अपने आप को बचाऊंगा ही ना। तो ऐसे केसेस में नहीं होना चाहिए। कुछ मनी से रिलेटेड या जिस कंपनी में आपके रुपए लगे हों, किसी कंपनी में जजेस के रुपए वगैरह लगे हो, किसी शेयर में इन्वेस्ट हो, तो वहाँ पे उस केस को जजेस को नहीं सुनना चाहिए, क्योंकि वहाँ बायसनेस आ जाएगी, वहाँ पे आप अपनी ड्यूटी के साथ में मॉरली अच्छा नहीं करेंगे। क्लियर है? और in case of apparent bias where a reasonable fair minded observer would believe that there is a real possibility that the जज is biased, या फिर सामने वाली पार्टी को ऐसा लग रहा है, जैसे हमने L A R R act के तहत में देखा था, जब सामने वाली पार्टी को लग रहा है कि ये जज बायस्ड हो सकते हैं क्योंकि जज, इन जज का पहले से ही कोई पॉइंट ऑफ व्यू है, तब उन जज को पहले से ही रिक्यूज कर देना चाहिए था, नहीं तो लोगों को फेथ नहीं रहेगा। ठीक है, जैसे उनको था कि जस्टिस अरुण मिश्रा हो सकता है कि अच्छे से काम नहीं करे, हो सकता है वो बायस डिसीजन दे, जैसे लोगों के मन में था कि हो सकता है वो बायस डिसीजन दे, तो तब जजेस को रिक्यूज कर देना चाहिए। In in the later test of apparent bias which has been invoked in the ongoing proceedings, ये वाली जो लेटेस्ट, ये वाला जो था, ये वाला उस केस में एप्लीकेबल है। अब क्या वे फॉरवर्ड होना चाहिए recusal of judges में? वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए? हमें पूरी इमेज मालूम पड़ गई, आपको recusal of judges का मतलब पता चल गया, आपको ये पता है कि ये कहीं रिटर्न नहीं है, आपको ये भी पता है कि जजेस के अपने मन के ऊपर है, कोई मुझे नहीं बोल सकता, मुझे कोई दूसरे जज भी नहीं बोल सकते कि सिद्धार्थ तुम उस केस से हट जाओ, तुम उस केस की हियरिंग में मत जाओ, ये मेरा खुद का मेरा पर्सनल डिसीजन है। Clear? When the judges recuse himself, ideally he must state the reason for the recusal. ये वाली मेन चीज़ है, जब कोई इंसान recuse करता है, ठीक है, जब जजेस recuse करते हैं, फॉर एग्जांपल मैं किसी केस में कोई केस की हियरिंग आई और मैं रिक्यूज कर रहा हूँ अपने आप को, तो मुझे रीज़न बताना चाहिए। रीज़न बताना जजेस के ऊपर बाइंडिंग नहीं है, प्रीलिम्स में आया तो ध्यान रखिए। मैं चाहूँ तो मैं ऐसे ही रिक्यूज़ कर सकता हूँ कि नहीं मुझे इस केस की हियरिंग में नहीं बैठना, मैं इस केस की हियरिंग्स में मैं नहीं बैठूंगा, प्रोसीडिंग्स में मैं नहीं बैठूंगा, विदाउट गिविंग रीज़न, सिर्फ मेरा बोलना ही काफ़ी है, ठीक। तो जजेस को रीज़न देना चाहिए। इससे क्या होगा, इससे ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी, इससे हम लोगों का भी तो ट्रस्ट बढ़ेगा ना जुडिशरी में कि वो रीज़न दे रहे हैं तो हमारा ट्रस्ट बढ़ रहा है कि हाँ उन्होंने रीज़न दिया है कि इस इस कारण से वो इस केस में नहीं बैठ रहे, तो हम तो बड़े खुश हैं कि देखो जज कितने बढ़िया थे, उन्होंने रीज़न दे दिया कि मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू पहले से था, हो सकता है मैं बैठूँ तो मैं बायसनेस दिखाऊँ, या हो सकता वो बोल दे कि मेरे इस कंपनी में शेयर हैं तो मैं यहाँ पे बैठूंगा तो कहीं ना कहीं तो मैं बायसनेस दिखाऊंगा। लेकिन इसीलिए नहीं बोलते हैं क्योंकि अगर ये सारी चीज़ें खुलने लग गई ना कि इस कंपनी में इतने शेयर हैं या उस कॉलेज में इतने रुपए लगाए या ये ये जो भी ये सारी चीज़ें, ये कहीं ना कहीं ये चीज़ें आ ही जाती है बीच में। Clear? Now recusal of cases leads to the high amount of uncertainty and judicial backlog. अब recusal का एक साइड इफेक्ट्स भी है, मतलब एक क्रिटिसिज्म हम देख सकते हैं। कई बार जजेस ऐसे ही रिक्यूज़ कर देते हैं किसी भी केस से। मान लो कोई केस हुआ, कोई भी रिलेटेड कोई एक सेंसिटिव मुद्दे पे केस हुआ, मान लो सीएए पे केस हुआ, अब उनको नई सरकार से नहीं बिगाड़ दी है कि नहीं उन्होंने, मान लो कि नई लोगों से, हो सकता है कि वो आसाम से बिलोंग करते हों, ठीक है, जज आसाम से बिलोंग कर रहे हैं और वहाँ सीएए का बहुत प्रोटेस्ट है, लेकिन जज लेकिन वो जज का जज को ऐसा लग रहा है कि सीएए सही है, तो सोच रहे हैं कि क्यों लोगों के मन में ऐसे ही अपने प्रति वो एक बुरी नज़र से लोग हमें देखें, है ना, वो वाली बात क्यों लेके आना, तो जजेस ने ऐसे ही रिक्यूज़ कर दिया। कोई ऐसा कोई इंपॉर्टेंट सेंसिटिव इशू आया, जजेस जजेस को लगा कि नहीं यार इस केस से दूर भले, तो जजेस उसमें भी तो रिक्यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि एक तो रीज़न भी नहीं देना है, एक तो जजेस की इनर कंसाइंस के बेसिस पे है, जजेस को रीज़न देना हो तो वो खुद देना चाहते हैं तो नो प्रॉब्लम, लेकिन उन्हें कोई फोर्स नहीं कर सकता।
और एक तो खुद की कंसाइंस पे है, मैं खुद बोल सकता हूँ कि मेरी इच्छा नहीं है, मेरी अंतरात्मा बोल रही है कि मैं बायसनेस हो जाऊँगा, सिर्फ इतना बोल के मैं रिक्यूज़ कर सकता हूँ। तो इसके वजह से बैकलॉग भी हो सकते हैं, क्योंकि कई बार जुडिशरी अपने फ़ायदे के लिए, मतलब वो हो सकता है अपनी ड्यूटी अच्छे से नहीं निभाए, वो अपने पर्सनल गेन देखते हो कि नहीं लोगों के मन में मेरे लिए विद्रोह हो जाएगा या मुझसे सरकार बुरा मान जाएगी, मैंने सरकार के खिलाफ जजमेंट दे दिया तो, तो रिक्यूज़ ही कर लो। तो ये एक इसका क्रिटिसिज्म हो सकता है। It's high time that there must be some guideline to the direction of the judges for the recusal as judgments are not enough. एक ये हाई टाइम आ गया है, सिर्फ जजमेंट से काम नहीं चलेगा। जैसे एनजेएसी में सुप्रीम कोर्ट ने ये दो जजमेंट के थ्रू बता दिया कि जजेस को अब अब रिक्यूज़ कर देना चाहिए। सिर्फ क्या इस जजमेंट से काम चल जाएगा? ये जजमेंट को फॉलो करना है तो कर रहे हैं, नहीं करना है तो नहीं कर रहे हैं। क्या इस जजमेंट से काम चल जाएगा? नहीं चलेगा। एक कम से कम एक गाइडलाइंस निकालनी चाहिए कोर्ट को कि हाँ इस, इस केस में recusal हो सकता है। I hope आपको recusal of the judges अच्छे से समझ में आया होगा। ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था। ऐसे हम बहुत सारे टॉपिक डील करेंगे, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट डील करेंगे, बहुत सारे करंट इश्यूज से रिलेटेड टॉपिक डील करेंगे जो कि हमारे बुक्स में नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।